नमस्कार प्रणाम मैं के सारे लल यादो आप सब का बेटा आप सब का भाई आप सब भजपूरी के जितने भी देवतारुपी लोग हैं जो मुझे प्यार करते हैं उनका पैर्शु के प्रणाम कर रहा हूँ और आज बड़ी दुख के साथ मुझे लाईवाना पड़ रहा है आज ए कल में बैसाली जिला में एक सोकर ने गया था और वहां पर बहुत ज़्यदा पत्राव मेरे उपर हुआ और ये मेरे बड़ी भाई सुदीर सिंग जी आज पोस्ट की यह है कि मैंने असलिलता के खिलाप आगाज कर दिया मैं आपके असलिलता के बिरोध में नहीं हूँ मैं भी समर्थन में हो कि असलिलता नहीं होनी चाहिए लेकि अपको जगर मुझे मारना ही है तो भाई आप बुला लीजे मुझे और मुझे अपने बेच में मार दिजे न मेरे मुझे से कुछ पबली को मेरे जानता कुछ छो मुझे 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 करते है आप आज आप Facebook ID पर अपने डाले हुए हैं कि मैंने असलीलता के विरोधी आगाज कर दिया है मैं एक जादो समाज का बेटा हूँ एक गरीब परिवार का बेटा हूँ तो इसमें मेरी क्या गलती है यार मैं आगे बढ़ गया तो इसमें मेरी क्या गलती है मैं मेहनत किया और मैं आज जोब कुछ हूँ मेरे जाती के लोग मुझे महबबत करते हैं सिर्फ मेरे जाती के नहीं हर जाती के लोग और आप कह रहें कि असलीलता का अगाज कर दिया मैं जहां भी सो करने जा रहा हूँ भाई लोग मैं आज दुख से आ रहा हूँ कल मेरी हत्या हो जाती कम से कम दो सब पत्थर मेरे गाड़ी पे चले हैं एक भी सीसा बचा नहीं था सिर्फ मेरे गाड़ी पे और वहाँ पे इनके समाज के लोग ऐसा नहीं कि बहुत सारे समाज के वहाँ लोग थे और राजपूत समाज के लोग भी मुझे बहुत महबत करते है ऐसा नहीं कि नहीं करते है लेकि मेरे वो जैसे यार वहाँ पबलिकों को बहुत ज़दा प्रबलम हुई मेरे पब्लिक जो मुझे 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 देखने आती है उसमें हर समाज के लोगों थे कुछ अपने समाज के लोगों को राजपूत समाज के कुछ लोगों को मिला कर और ये मेरे हत्या कराने के हर जगा ये मुझे प्राबलम कर रहे है पेस्बूग पे डाल रहे हैं जे मैंने अगाज़ कर दिया, क्या साबीत करना चाहते हैं आप बोल रहा हैं जे गरीबी का ढोंग रच रहा हो, मैं जतियता कर रहा हूं मैं जतियता क्यों करोंगा एकलकार का कोई जाती नहीं होता सुदिर्विया आप मेरे बड़े भाई की तरह है आपको हमेशा सम्मान देता हूँ अज सिर्फ खेसारी के ही कारिकरब में क्यों हो आप अपनी बैक्तिकत दुस्मनी पबलिक पे क्यों निकाल रहे हैं आप अपनी बैक्तिकत दुस्मनी को सिरिफ खेसारी उसका भागेदारी क्यों है आप अपने समाज के लोगों को भढ़का कर आपको मुझे मारना ही है तो आप बोले कि खेसारी में तुम्हें मार दूँगा अगर तुम्हारे अंदर वो अधम है तो आप तुम मेरे पास हाँ मैं अकेला आजा हूँगा सुदिर भिया लेज मैं अब से हाथ जोड़के परातना कर रहा हूँ कि मैं अगर यादो समाज के वे एक बेटा हूँ एक गरीब परिवार का बेटा हूँ मुझे उतना तंग मत करिये आप कभी साधू के लोगों से बोलवाते हैं मेरे बेटी को गाली दिलवाते हैं मेरे माँ को गाली दिलवाते हैं मेरे बहनों को गाली दिलवाते हैं ये अच्छी बात नहीं है मुझे चाहने वाले बहुत सारे लोग है आपके साथ जो हुआ उसमें मैं कहीं दोसी नहीं था जो मुझे मुझे मुखबत करते हैं अपने प्रक्रिया हाँ लेकिन मैं कभी नहीं किसी को बोला कि आप सुधिर भिया को गाली दीजी आप सुधिर भिया को मा बहन के गविनी वो भी मेरी मा है आपकी भी मा मेरी मा है आप मेरे हर कारिकरम को भंग करना चाहते हैं उसमें पबली का नुकसान हो रहा है आपको मेरा हत्या करना है तो कर दीजेगे मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ कि एक गरीब परिवार के बेटे को जीने का कोई हक नहीं है तो आप पबलीक जनता मुझे बता दीजे अरे य आती के लोग मेरे लिए भगवान सुरूप है आप ऐसा फेस्बुक पे डालते हैं फेस्बुक पे कुछ भी लिखते हैं और कह रहें कि मैंने वैसाली के धर्ती से आगाज कर दिया अपका स्क्रीन सोट मेरे पास है कि आप क्या आगाज करना चाहते हैं जातिवात पैदा कर के लोगो को भड़का कर उसमें नुकसान किसका हो रहा है मैंकल बैसाली में गया था पहले स्टेज के पीछे बास खिच दिया गया स्टेज भस गया उसके बाद जर्नेटर का तार काट दिया भाई साउंड बंध हो गया मैं वहां क्या करू अंधेरा में मैं क्या करू और गारी पे कम से कम दो सो बताईए जिस मेटी पे मैं गा रहा हूँ वहाँ पत्थर कहां से आया पत्थर वहाँ पे बहुत सारे पत्थर थे और मेरे गारी पे बारिस की तरह बर्शा मैं सहीदों के सम्मान में गया था वहाँ मैं असलील गाने के लिए नहीं गया था वहाँ जि दिखाई दे रहा है कि सारी किसी बाबा से आप गाली दिलवाते हैं कौन सा स्लील गाना है मेरा भी मुझे बता दे आप उनका भी नाम सिंही है मैं हर राजपुत समाज के हर आदमी दोसी नहीं मैं सब को नहीं बोल रहा लेकि आप ये जाती बाद अपने ही लोगों में कहा कि मुझे तंग क्यों कर रहे हैं अब कहिए मैं गाही की छोड़ दूँगा यार जहां तक चुनाओ की बात है ना यार मैं चुनाओ नहीं लड़ूँगा जिसको लड़ना है मेरी दुनिया दूसरी है ये जनता ने मुझे कम से कम 50 MP की ताकत दिया है मुझे आप हर जगा मुझे परिसान कर रहे हैं मैं आज बहुत दुख में बोला हूँ क्योंकि मैंने अपने सामने परसासन के कुछ लड़कियां थी उनको छिड़कानी आपके लोग कर रहे हैं आप हर सो में कुछ अपने लोग भेज कर और मेरे को परिसान कर रहे हैं उसमें पब पुलिका भी नुक्सान नहीं होगा, जो जनता मुझे प्यार देती है, बेटी की तरह मुखबत करती है, इस जनता में कोई जाती परता नहीं है, और जो खेसारी को मुखबत करते हैं खेसारी पर इठा नहीं चला सकते, आप ऐसे साजिस मत किया करिए, आपको लड़ना है बहुत खोस्म भी याँ आज मैं जो भी हूँ अपनी जनता के बहुत दौलत हूँ मैं 24 गंटे से सोया नहीं हूँ शरिप मैं आखों में आसु लेके रो रहा हूँ यार क्योंकि मैंने अपने सामने दस लोगों का सर पढ़ते हुए देखा मैं गुजरात के हाथसा में जो मारे गए हमरजीत थे उनके बच्चों को गोद लिया उसमें भी आपके लोग टिपड़ी कस रहे हैं कि खेसारी राजनीती कर रहा है ट्रेन हाथसा हुआ है जाकर वहां के गोद नहीं ले रहा है मैं कभी नेता हूँ जितना मुझे समझ में आता है मैं कितना टाइम दो अपने जनता के लिए एक मनुरंजन का साधान हूँ मैं वहाँ पे मेरा बेग बिलिवनो गाड़ी थी उसमें मेरा बैग था एक गुल्ड की घड़ी थी कुछ कैस पैसे थी सारा बेग उग सब छिनवा दिया सबने मैं जो कपड़ा पहन के गया था वो कपड़ा पहन के आया हूँ बेग तक नहीं है मेरे पास आप ऐसा मत करिए मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ मैं जादो कुल का बेटा हूँ तो इसमें मेरा क्या दोस है आपको मेरे जाती से प्रॉबलम है मैं किसी को नहीं बोलता कि आपको कोई गाली दे जो मुझे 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 करते हैं वो अपनी राहे रखते हैं लेकि फिर भी मैं उनको बोलता हूँ कि प्लीस आप लोग किसी के मा बेहन को गाली मत दीजिए सबकी मा तो मा ही होती है बेहन बेहन होती है कोई मा और कोई बेहन क्या किसी का भी गाड़ा आपके टेक ने मुझे मैं सोच रहा था कि वो पबली का हंगामा है लेकि आज आपका टेक ने मुझे आपने जो टेक किया है फेस्बूक पे कि मैंने आगाज कर दिया बैसाली के धरती से उसमें सिर्फ खेसारी के मुझे कम से कम 40 इंटे लगे है मेरे पीट पे उसका दर्द मुझे नहीं है लेकि भीड का आढ़ लेकर मेरा हत्या मत कराईए आप उस भीड में बहुत सारे हमारी जनता होती है जो उसको मैं भगवान मानता हूँ उसको तकलीफ हो रही है कही ना कही और मैं जानता हूँ परसासन से मदद मेरा क्या मिलेगा इसकी करवाई क्या होगी उन नहीं जानता हूँ लेकि परी अभी तो जनता को प्रॉब्लम हो रही है ना मैं बहुत परिसान हो यार आज पुरे वर्ल्ड में खेसारी को छटे नमर पे दुनिया ने साबित कर दिया तो इसमें मेरी क्या गलती है मैं आमेशा महनत करता हूँ मैं दिल का क्या हो नहीं जानता है लेकि आज बहुत रुलाया है आपने मुझे टेक किया कि मैंने आगाज कर दिया क्या आगाज करना चाहते हैं मुझे नहीं लड़ना है चुनाओ यार जनता की बलाई के लिए कोई काम करता हूँ मैं चुनाव लड़के अपना जीवन नहीं चला सकता मैं लीटी चोका बेचकर यहां तक आया हूँ उस वक्त आप नहीं थे आप कभी मुझे दूरुपिय का मदद तक नहीं दिये आपको क्या प्रोबलम है मेरे से मेरे तीन गाड़ियों का सीसा चकनाचूर दस लड़कों का मेरे जूब मेरे सांत गये थे सबका सर फट गये मुझे चाली सीटा लगा यार सिरिफ मेरी गाड़ी पे लग रहा था जैसे की बंब एक फेक रहा है कोई मैं वहाँ से निकला सिरिफ ओगनाईजर के कहने पे निकला यार हर जाती के लोग मुझे इतनी प्यार देते हैं अपने बेटी की तरह मानते हैं हर आदमी वहाँ बेदुस्मान है यार आपके जाती के लोग तो मुझे यहाँ भी परिसान कर रहा है इंडिस्टी में भी भहुत सारे लोग मुझे परिसान आप की निट वर्किंग मैं जानता हूँ आपका वही पाम है आप पूरे दिन खेसारी के बारे में सोचते हूँ लेकिन मैं तो अपने पब्ली का मनुरंजन करा सकूए अभी भी मैं सदमे से नहीं निकल रहा हूँ अगर आप द्यालू होते एक नेता के पद पे हैं तो हमर जीत के बच्चों को गोद आप क्यों नहीं लिए कोई नेता क्यों नहीं गया लेने के लिए मैं उनको अपने बच्चे अपने भगिना की तरह उनको गोद लिया उसमें भी आपके लोग टिपड़ी कस रहे हैं कि राजनीती कर रहा हूँ तो मुझे चुनाओं नहीं लड़ना यार मैं एक इंसान हूँ इंसान भी खुस हूँ और एक इंसानियत का भार जधा कर रहा हूँ बागी कुछ नहीं मेरा हथ्या करा दीजिए आपको लगता है ना कि मैं आपके काटा हूँ आपका सबसे बड़ा आप मुझे मार दीजिए लेकि अकेले मारिए पब्लिक के भीड का सहरा मत लिजिए मुझे अपने पब्लिक पे बिश्वास है और जिस चुनाओ के आप बात करते हैं यह आपको पब्लिक जबाब जरूर देगे जो मैं एक सर्श्वती का पुत्र हूँ और मैंने कभी किसी का गलत नहीं का आज मैं रो रहा हूँ ना तो सरिप मेरे सामने कही पब्लिकों का सर पटा मेरे साथ लड़के गए थे देखने मेरे साथ गाड़ी लेकर गए थे सारे लोगों की गाड़ी के सीसाब तुड़वा दिया सबसे ज़्यादा जिस गाड़ी में मैं बैठा था उस पे तो बंब चल रहा था भीड में मेरी हत्या मत कराए यह साजिस मत रचे भीड में कि मैं असलील गाता हूँ मैं कहां असलील गा रहा हूँ यार आप असलील का ठेक देकर आपको बहाना मिल गया है कि कि सारी असलील गाता है असलील गाने वालों का डेली सो हो रहा है वहां अंगामा क्यों नहीं करा रहे हैं आप अपनी ब्यक्तिकत, मुद्दे को अपनी ब्यक्तिकत, दुस्मनी को भीड काड लेकर, असलिलता काड लेकर, दुनिया को क्यों भड़का रहे हैं, अपने समाज के लोगों को, मेरे बिर्यूद, आपने तो मुझे पाकिस्तान साबीत कर दिया है, आपके समाज के लोगों प्लीज और इसको असलिलता का ठेक मत लगाईए आज आप असलिलता का ठेक लगाकर आप बेग्तिकत स्थनार्वनी निकाल रहे हैं मेरे से क्यों मत निकाले आपका टेक अज मुझे मैं ठीक ता मैं आ रहा था लेकिन मुझे पता नहीं था कैसा हो सकता है मैं नहीं देखता फेस्बूक प्लीज मैं आप सबसे अब आप ही लोग इनसाफ करिये मैं कुछ नहीं और मुझे चुनाओ नहीं लड़ना यार मैं अपने जीवन में बहुत खुश हूँ मुझे तो मेरी जनता ने मेरी भगवान सुरूप जनता ने मुझे तो इतना बड़ा बना दिया है कि मैं 50 MP का एक पावर रखता हूँ इस जनता के बहुत अवलत मुझे एक महराज गंज कि चुनाव लड़ने से मेरी जीवन नहीं चलेगी और मैं क्या चुनाव लड़ूगा आप लो क्या मुझे तो तोर दिये आज आज तो आपने तोर दिया मैं आपके आपके ही बिदान साभा का बेटा हूँ ना मैं प्लिज रिक्वेश्ट कर रहा हूँ मत करिये ऐसा मुझे 40 सींथा लगा इधर मेरा पुरा बोड़ी सूज गिया है आप ऐसे मत करवाईए चले बाकि ठेक है लेकि मैं बस जनता से अपील करना साथ हूँ कि मेरा हात्या हो सकता है भीड क्यार में आदमी मेरा हात्या करा सकता है जिसे साब से कि सरकार कि मैं जब भी बिहार जाओं तो प्लीस आप लोग मेरा साथ देजिये नहीं तो मेरा हात्या कभी भी हो सकता है कल जिसे साब से पत्थराओ मेरे सर पे हुए है सिरिफ मेरा सर बचा है क्योंकि दो लड़के फूजे कभर किये थे फिर भी इतना इटा पत्थर चला है कि कम से कम दो से तीन बोरा इटा मेरे गाड़ी में था आप असलिलता कटेक देकर दुनिया को मुझे गुमराह मत करिए कितने लोग आते हैं यार लेकि सिरिफ खेसारी आपका दुस्मन क्यों बना हुआ कि सारी ही क्यों मुझे माफ कर दीजिए अगर मैंने आपके लिए कभी कुछ गलत सोचा हूँ मैंने कभी आपके बारे में नहीं सोचा मैं अपने काम के बारे में सोचता हूँ अपने जन्ता के मनुरंजन के बारे में सोचता हूँ आप लोगों से हम कलाकार लोग हैं भी या हम लोग बड़े कोमल दिल के होते हैं हम दिल से दुनिया से जूड़ते हैं हमारे अंदर मकारी नहीं होती है मुझे माफ कर दीजी आप लोग पिलेच साहिद अगर बच्चे नहीं होते तो आज साहिद के सारी लल्या दो जिन्दा नहीं होता कल मारा गया होता और आप से तो मुझे कुछ नहीं चाहिए अब यह इंसाफ पब्लिक ही करेगी और जन्ता आपको जब आप तो देगी ही देगी ऐसा नहीं के नहीं देगी आप लड़िये जितना चुनाव लड़ना है सब चुनाव लड़िये मुझे नहीं लड़ना है मुझे महराज गंज नहीं चाहिए मुझे हर जीला के लोगों ने मुझे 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 सब बैठे थे पहले से पहले जरनेटर का तार काट दिया साउंड तोड़ दिया उसके बाद हंगामा किया जब साउंड तार लाइट काट देगा कोई और साउंड बंद हो जाएगा तो मैं कैसे गाऊंगा यार अब उसके बाद उसके याड में आप इटा चलवा रहे हो जब इटा चलती है न तो उसमें ये नहीं देखती है कि वो किस जाती पे लग रहा है यादों को लग रहा है कि मेरे राजपूत भाई को लग रहा है कि मुसल्मान भाई को लग रहा है कि किस जाती को लग रहा है, ये कोई नहीं जानता, इटा जात देखकर नहीं चलता है, जात देखकर नहीं वार करता है, मैं दो दिन से खाना नहीं खाया हूँ यार, 24 गंटे से सोया नहीं हूँ मैं, आज आपने मुझे बहुत ज़्यादा हट किया है, आपको लड़ना है, आप लड़िये यार, मुझे नहीं चाहिए, कुर्सी का मूल मुझे नहीं है, लेकि किसी को तकलीप देकर कुर्सी मत लीजिए, मैं महराजगंद से हूँ, इसमें ठीक मैं नहीं आ रहा हूँ, आप बिंदाज चुनाओ लड़ो यार, मुझे नहीं आना है, लेकि फिलीज उसमें जनता का मेरे प्रगुराम को मेरे सो को बरबाद मत करिये, उसमें जनता का नुक्सान मत कराईए, ये तिन-चार बार हो गया मेरे साथ, मैं सोच रहा था कि हो सकत आज पॉब्लिक का मूड है, पॉब्लिक प्रॉब्लम कर रही है, लेकि आज आपका टेक आप अपने फेस्बुक पे जो टेक किया है, उससे समझ में आगे आज ये कौन कर रहा है, कोई नहीं, बस मैं अपने जनता को भगवान मानता हूँ, ये भगवान हर जाती के जो मुझन ये है, मैं सबका पैर चूरा हूँ, हर जाती को मैं अपना आदर्स मानता हूँ, हर जाती को अपना भगवान मानता हूँ, मेरे अंदर जात परता नहीं है, मैं हर जाती का बेटा हूँ, बस बेटा बनके रहना चाहता हूँ, नेता बनके नहीं, मुझे सक्तिय आप नमर लोग देते हैं। मुझे पूर्ए वर्ड में चिह नमर पर चुना किसने। आप सब ने चुना। 24 वीक में मुझे 90 कड़ों ने सर्च किया। किसने आप ने। कि ऐसारी कqua और को सल्दुरक्र अपने सब्सक्राइब करकर.. आज मुझे इतना बड़ा बना दिय कि हर जगह आप जब मेरा गहाना रिलीज होता है तो लोग मुझे प्यार देते एक के सारी गलत की यार बहुट सारे लोग आ रहे हैं एक के सारी के ऊपर ये ऐसा क्यों कर रहा है आप आप को सलेलता बगाना ए तो आप धरना पे बैठे ये मैं भी बैठूँगा आपके साथ आपका भाई छोटा भाई भी बैठे गई आपका सपोर्ट कर रहा हूँ मैं कि मैं आपके साथ हूँ भई है कि पिलीज मैं आपका हाथ जोड़ रहा हूँ आप ऐसा कुछ मत करिए जिसे जनता को प्रॉल्बम जनता का सरफटे मेरे लोगों को तीन गाड़ीों का सीसा तक बजनी बचा है और मेरे गाड़ी पे तो कुछ नहीं बचा है मैं नहीं बगता तो साइद मैं कैसे कैसे भागा खेता खेती भाग के आजा हूँ मैं एरे चार लड़के और मैं खेता खेती दोड़ दोड़के मेरा जूता चपल साब छूट गया मैं कैसे कैसे भागा हूँ आँज आप ऐसा मत कराइए अपने समाज के लोगों से आपके समाज हर आदमी तो गलत नहीं हो सकता मुझे भी पता है आप कुछ लोगों कि आपके चंद लोग हैं जो फेस्बुक पे मुझे जो भी मैं गाना गाता हूं उसके में गाली गुलोज भरते रहते हैं, लिखते रहते हैं, अगर आप किसी को प्यार नहीं दे सकते, तो किसी का विरोध भी मत करें, उसको गाली भी मत देचे, अगर आप सम्मान के सारी को नहीं दे सकते, तो मैं आप से सम्मान के एक्छा भी नहीं रखता कि आप मेरा सम्मान करेंगे मुझे माफ करिये मैं अगर कोई गलती किया हूँ आपके लिए तो मैं छमा परारती हूँ आपसे ऐसा मत करिया मुझे दुस्मन मत बना ही मेरे जनता को मुझे बहुत प्यार करती है मेरे जनता वो जब आप देखी आपको मुझे पता है आप जो कर रहे हैं बहुत गलत कर रहे हैं आपके समाज के कुछ लोग जो आपसे जुड़े हुए हैं वो लोग मुझे गाली दिलवा रहे हैं गाली दे रहे हैं मैं अगर किसी का मदद भी कर रहा हूँ उसको भी चुनाव का और राजनीती मूर देते हैं कि हाँ इसमें भी राजनीती बस बाकी कुछ नहीं आप मेरे सो में पहले लाइट कटवा देते हैं लाइट कटेगा तो साउंड बंद होगा साउंड बंद होगा तो हंगामा होगा मत करिये ऐसा आप लोग सम्मानी थे हर जाती के लोग मेरे भगवान है उनको मानता हूं मेरे लिए कोई जात दुस्मन नहीं है अगर दुस्मन होता तो आज किसारी लाल यादो यहां तक नहीं पहुंचता और इतनी प्यार आप लोग ने दी है उसका सम्मान पूरे जीवन करूँगा मैं बस इसी बानी के साथ बाकि कुछ नहीं बोलूँगा बाकि ही जनता है सब ही सहाविस के पास रहता है और मैं परसासन से कहूँगा कि प्लीस मैं जब भी भी आ रहता हूँ तो मेरी मदद करें नहीं तो साइद मेरा हत्या हो सकता है बस आपका बेटा के सरी है एक लिठी बेचने वाला एक गरीब का बेटा आपका बेटा नमस्ते